अगर आपके पास है MST की डिग्री तो आपके लिए है गुड डियूज CSIR UGC ने JRF Net Exam के लिए नोटिफिकेशन जारी कर भिया है अगर आप अपलाई करना चाहते हैं तो 9 सतंबर 2011 तक कर सकते हैं अगर आपके पास है साइन्स स्क्रीम से मास्टर्स की डिग्री और आप बनना चाहते हैं Lecturer या फिर करना चाहते हैं Junior Research Fellowship के लिए अपलाई तो अपने सपने को साकार करने का आपके पास है बेहतरीन मौका CSIR UGC ने JRF Net Exam के लिए जारी कर दिया है नोटिफिकेशन कौन कर सकता है आविदन? अगर आप CSIR UGC परिक्षा में अपलाई करना चाहते हैं तो किसे भी मानिता प्राफ्ट उन्यूस्ट्री से कम सकम 55 प्रतिशत अक्कों के साथ साइन्स स्क्रीम में मास्टर्स डिग्री होना बेहतर जरूरी है कैसे करें आविदन? CSIR UGC परिक्षा के लिए आप आउनलाईन के साथ साथ आफलाईन आविदन भी कर सकते हैं अधिक जानकारी के लिए लॉग ऑन करें कैसे होगा सेलेक्षन? सेलेक्षन से जुड़ी पूरी जानकारी के लिए लॉग ऑन करें उम्र सीमा जो मिद्वार CSIR UGC एक्जाम के लिए अपलाई करना चाहते हैं उनके उम्र 19 साल से 28 साल के पीछ होनी चाहिए उम्र में छूट सरकारी नियमनसार दी जाएगी आविदन के अंतिम तारी CSIR UGC परिक्षा में आविदन करने के अंतिम तारीक है 9 सितंबर 2011 आविदन से जुड़ी अधिक जानकारी के लिए लोग उन करें